भाई आप लोगों को भी पता है कि आप लोगों की SSC JE 2024 की डेट अनाउंस हो चुकी है। फाइव, सिक्स और सेवन्थ ऑफ जून को आप लोगों का एग्जाम होने वाला है। लेकिन मेजर बात यह आती है कि हम लोगों की एग्जाम की प्रिपरेशन जब हम लोग करते हैं ना, तो अक्सर हम लोग पहले ही बड़े बन जाते हैं। हम एक्चुअली में सेलेक्ट होने का वेट नहीं करते और अपने आप को पहले ही बहुत ज्यादा फील करने लगते हैं कि हमसे बड़ा तो कोई नहीं है। और इसी ईगो के साथ मैं आपको रियलिटी बताना चाहता हूँ, more than 90% of the students तैयारी करते हैं और वो तैयार हो नहीं पाते। तो भाई मैं आप लोगों को एक बात तो बताना चाहता हूँ, बच्चों की तरह अगर तैयारी करो ना तो कहीं ना कहीं तैयारी आपकी अच्छी हो सकती है। इस बात को समझने के लिए आने वाले 5 मिनट बस मुझे सुनते रहना और आप लोगों को कुछ नया जानने को तो पक्का मिलेगा। आपकी ईगो थोड़ी कम हो जाएगी और आपकी प्रिपरेशन बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। तो क्या है, थोड़ा सुनो यार। सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे मैं आप लोगों को ऑलरेडी 10-10 मिनट की शॉर्ट शॉर्ट कंसेप्ट वीडियो देता हूं और सिर्फ इतना बोलता हूं कि आप लोगों को उस कंटेंट को कॉपी में लिखना है और याद रखना है, और उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी प्रैक्टिस कराता हूं, नहीं तो आपको क्वेश्चन खुद से प्रैक्टिस करनी है। दूसरी बात, एक मैं आप लोगों को डेली एक नंबर के क्वेश्चंस आते हैं आपके एग्जाम के अंदर, तो उनको याद करने का ट्रिक देता हूं, डेली एक वीडियो देता हूं और ये कहता हूं कि पेपर पे लिख के वो ट्रिक आपको बिल्कुल टिप्स पे याद करनी है। और उसके बाद मैं ये भी कहता हूं कि ये 10-10 मिनट की दो वीडियो और वो ट्रिक का कंटेंट अगर आप तरीके से याद रखते हो तो डेफिनेटली आप अपने एग्जाम में 25 से 30 क्वेश्चन शुरू के 10 मिनट में सॉल्व कर लोगे 100% श्योरिटी के साथ। लेकिन पता है यहां पर बात क्या आती है, बच्चों की ईगो पास में आती है, ये तो मुझे आता है। यहां पर बात यह आती है कि अरे यार बेकार की बातें मैं नहीं करता, अरे यार कल कर लूंगा। ये अरे जो शब्द है ना, ये आप लोगों को प्रिपेयर नहीं करने देता। और आप लोग कभी भी ध्यान देना कि आप जब प्रिपरेशन कर रहे होते हो तो प्रिपरेशन टाइम स्टूडेंट्स के लिए वो फेस होता है जब वो जिंदगी से लड़ रहे होते हैं, उनको खुद नहीं पता होता कि वो आगे जाने वाले हैं या बहुत पीछे आने वाले हैं। क्यों? सरकारी नौकरी एक ऐसी मंजिल है जिसके पीछे लाखों ने बर्बादी कर दी अपने जीवन की और लाखों तैयार होने के लिए बैठे हैं और कुछ ही हैं जिन मंजिल तक पहुंच पाए हैं। सच्चाई है। तो भाई इस दौर पे ना मैं आप लोगों को कहना चाहता हूं कि अगर आप लोगों के साथ किसी की गाइडेंस है ना और आप उसकी गाइडेंस को फॉलो कर रहे हो तो बिलीव मी आपकी तैयारी तो बहुत अच्छे से होगी ही, साथ में आपका जो डीमोटिवेशन वाला क्राइटेरिया है ना, वो जो डीमोटिवेशन वाला फेस है, वो जो गिल्ट वाला फेस है, वो सक्सेस होंगे नहीं होंगे, आधी जिंदगी इसी टेंशन में बिताने वाला जो टाइम है, वो सब खत्म हो जाता है। आप अगर किसी की गाइडेंस फॉलो करते हो ना तो कुछ बेनिफिट्स आपको देखने को मिलेंगे। क्या बेनिफिट्स होंगे? सबसे पहले आप प्रोकास्टिंग नेचर छोड़ दोगे, ये अभी नहीं बाद में फिर कभी ये करके जो टाइम वेस्ट होता है ये छोड़ दोगे। आप ऑन द स्पॉट तैयारी करोगे। मैं कहता हूं 10 मिनट की वीडियो का कंटेंट लिखने में आपको 10 ही मिनट लगने हैं, और 10 मिनट अगर आप इन्वेस्ट करते हो ना तो वो 10 मिनट का कंसेप्ट तो आपने सीख लिया जो पिछले दस साल से एसएससी में फ्रीक्वेंटली पूछ रहा है। वो कंसेप्ट तो आपने सीख लिया, साथ के साथ आने वाले टॉपिक के लिए जो आपका नेचर है ना बाद में कर लेंगे, वो छूट जाएगा। प्लस आपकी जो कॉन्फिडेंस लेवल है ना वो इंक्रीज होगा, क्योंकि आपके पास एक सपोर्ट रहेगा, एक मोरल सपोर्ट रहेगा कि हाँ हमारे साथ कोई गाइड करने वाला बैठा है। वो जो अकेले चलना होता है ना रास्ते पे, वो बहुत मुश्किल होता है। अगर किसी का सपोर्ट, किसी का साथ, एक मोरल सपोर्ट अगर माइंड के अंदर फैक्टर बन के बैठा हुआ है ना, तो बिलीव में चाहे कितना ही रास्ता कांटों से भरा हो, चाहे कितने ही रास्ते पर पत्थर ही पत्थर, चट्टाने ही चट्टाने हो, मैं नॉर्मल उसको फूलों की तरह समझ के पार कर जाऊंगा। ये बात याद रखना। मतलब मैं इस फेज से गुजरा हूं और मैं उस फेज से गुजरने के बाद आपकी हालत को समझकर ये बात आपको समझा रहा हूं कि अभी बड़े मत बनो, एक बार सेलेक्ट हो जाओ, सेलेक्ट होने के बाद बड़े बन लेना। अभी बच्चों की तरह तैयारी करो, जैसे बच्चों को एक एक कदम पे बताया जाता है ना, ये करो वो करो ये करो वो करो, मैं ऐसे बता रहा हूं तुमको। लेकिन ताजुब की बात यह है कि तुम फॉलो नहीं कर सकते। तुम अभी भी अपने आप की ईगो को पास में रख के बैठे हो, तुम अभी भी अपने आप को प्रूव करने में नहीं आ पा रहे हो, तुम अभी भी प्रोकास्टिंग नेचर साथ में लेकर बैठे हो। मैं दो महीने रह गए हैं एग्जाम के, अगर अभी नहीं किया ना तो याद रखना कि बहुत कुछ हाथ से निकल जाएगा, फिर वो एक साल का वेट करना पड़ेगा। और अभी कर लिया ना तो बेशक आप SSC JE में सेलेक्ट नहीं हो रहे, ठीक है, लेकिन एक कॉन्फिडेंस तो साथ में होगा। अरे UP triple S C, RRB, DDA line में लगे बैठे हैं, एक में तो होंगे, मेहनत तो करें। आपके अंदर की ईगो ही नहीं खत्म हो रही, आपके अंदर का प्रोकास्टिंग नेचर ही नहीं खत्म हो रहा, आपके अंदर का वो बड़प्पन ही नहीं खत्म हो रहा। भाई मैं सिर्फ इतना बोलना चाहता हूं कि किसी की गाइडेंस के साथ चलो, जिसको एक्सपीरियंस है, अगर वो आप लोगों को अपना कुछ प्रोवाइड कर रहा है तो कहीं ना कहीं आप लोगों का बेनिफिट होगा। मैं सिर्फ अपनी बात नहीं कर रहा, मैं अगर अपनी बात कर रहा हूं तो मैं सबका एग्जाम्पल लेकर चल रहा हूं जिसके भी अंडर आप तैयारी कर रहे हो, ठीक है। तो आप उसकी गाइडेंस को फॉलो करो, हर एक कदम पे उससे पूछो, हर एक कदम पे उसको फोर्स करो कि अब क्या करना है, हर एक कदम पे, क्योंकि वो अनुभवी है, उनके गाइडेंस से बहुतों का सिलेक्शन हुआ है। अगर वो आपको कुछ बता रहे हैं तो डेफिनेटली उन्होंने भी तैयारी की है, वो खुद भी आप लोगों के एग्जाम क्वालिफाई करके आए हैं, उन्होंने बहुतों को क्वालिफाई कराया होगा, जब ये आपको भी करा रहे हैं तो पूछो ना। अभी ये जो फेस है आप लोगों का दो महीने का, अकॉर्डिंग टू मी ये अपने आप को खींच कर लाने का फेस नहीं है। शांत बैठो एकदम, शांत बैठने के बाद गाइडेंस फॉलो करो। हाँ, जो वो कहते हैं उनको फॉलो करो, नहीं कहते तो पूछो, जबरदस्ती कहो, बताओ ना, दो महीने का टाइम है, अभी नहीं तो कब। ये शरीर है, मुझे लगता है कि civil engineering है, हमसे ज्यादा मेहनत तो कोई नहीं करने वाला। दो महीने खूब मेहनत कर दो, खूब ज्यादा मेहनत कर दो, देखी जाएगी जो भी होगा, वो सफलता मिले ना मिले, लेकिन इतना है कि मैं इतना कर दूंगा, इतना कर दूंगा कि सफलता ना भी मिली तो मैं अपने आप में सफल हो जाऊंगा। खूब मेहनत कर दो।
कोई आराम तो करना है <laughs> भाई, आराम सात आठ घंटे आराम से सोना, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, बहुत टाइम होता है आपके पास। हाँ, थोड़ी स्ट्रैटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से बोलना चाहता हूँ, जैसा कि मैंने आपको बोला कि बच्चे बन के तैयारी करो, बड़ा बाद में बन जाना जब सेलेक्ट हो जाओगे, ठीक है। और बड़े आपको हम बनाएंगे, क्योंकि आपके सिलेक्शन के बाद मिठाई का डब्बा मैं लेकर आऊंगा, आप मुझे बस इन्फॉर्म कर देना, ठीक है। अब बात आती है यहाँ पर, मैंने देखा है घंटों घंटों हम यूट्यूब पे बैठे रहते हैं। अरे क्या कर रही हो यार भाई, मैं ये बात पहले भी बोल चुका हूं, तारीफ नहीं कर रहा, सच्चाई बता रहा हूं कि मैंने जितनी सिलेक्शन वीडियोस अपलोड कर दी है अपने चैनल पे बच्चों की, उतनी आज तक किसी ने नहीं करी है, किसी भी चैनल को ले लो। और मैं हमेशा फैक्चुअल बात करता हूं, मैं कभी भी वो यूट्यूब वाली और व्यूज वाली बात आप लोगों से नहीं करना चाहता, क्योंकि अभी वो टाइम नहीं है। अभी सिर्फ वो टाइम है कि आप पढ़ो। सिलेक्शन उसी का हुआ है जिसने सेल्फ स्टडी करी है। यूट्यूब पे तुम लाखों घंटे लाखों व्यूज दे दो, यूट्यूब पे तुम लोग घंटों पढ़ लो, यूट्यूब पे तुम देख देख के पूरे नोट्स बना लो, नहीं होगा सिलेक्शन। अरे सिलेक्शन जब होगा जब तुम खुद से पढ़ोगे। अब वो टाइम नहीं है कि तुम अपनी रिवीजन मैराथन क्लासेस से कर रहे हो, तुम अपनी रिवीजन crash course पूरा पूरा लेक्चर देख के करे जा रहे हो, अब वो टाइम नहीं है। अब टाइम वो है कि तुम लोगों ने नोट्स बना रखे हैं, अब नोट्स से पढ़ लो। मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगा, और मैं फैक्चुअल डाटा बता रहा हूं, तुम्हारा ही दोस्त कोई सेलेक्ट हुआ होगा, नहीं तो मेरे बहुत सारे स्टूडेंट है सेलेक्टेड। कितनों ने यूट्यूब से लास्ट टाइम में पढ़ाई करी थी? Not even a single student, not even a single student जिसने यूट्यूब से पढ़ाई करी लास्ट में और सेलेक्ट हो गया। नहीं हो सकता, पॉसिबल ही नहीं है। अभी तो वो टाइम है कि तुम लोगों ने जो भी पढ़ा है उसको रिवाइज कर लो। और याद रखना, अगर तीन लाख बच्चे फॉर्म भर रहे हैं ना, तो उसमें से दो लाख सत्तर हजार बच्चे वो ही हैं जो यूट्यूब पे पड़े रहते हैं, लास्ट टाइम पे किसी के भरोसे बैठे रहते हैं, गाइडेंस फॉलो नहीं करते, सेल्फ स्टडी नहीं करते, बस पूरा कंधे पे एकदम वजन डाल देते हैं अपना, मैं तो आराम करूंगा और मैं देख लूंगा लेक्चर, उसको वो पढ़ना कहते हैं। नहीं होते सेलेक्ट। और कंपटीशन सिर्फ और सिर्फ हमारा दस परसेंट से ही होता है जो खुद पढ़ाई करते हैं। और मैं ये हवाबाजी नहीं बोल रहा, मैंने बहुतों का सिलेक्शन दिया है, मैंने खुद भी पढ़ाई करी है, जो एक्सपीरियंस किया है मैं वो बोल रहा हूँ। फॉलो कर लो, बच्चे बन जाओ। दो महीने के लिए बच्चे बनने में कोई बुराई नहीं है। आप हर कुछ अपना मेरे ऊपर सौंप दो, हर कदम जो मैं कहता हूं बस उतना काम कर लो, उसके अलावा जो मर्जी करते रहो। मैं गारंटी लेता हूं SSC je में परफॉर्मेंस उभर कर नजर आएगी। और मेरा काम क्या है वो सुन लो। एक तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, टेलीग्राम पे दो तीन चीजें देता हूं मैं आपको। एक तो दस दस मिनट वाली दो वीडियो देता हूं शॉर्ट शॉर्ट, जो पिछले दस साल से एसएससी में पूछे ही जा रहे हैं, आगे भी पूछेगा, तो वो क्वेश्चन वो टॉपिक मैं आपको दस मिनट में समझा देता हूँ। उसके नोट्स बना के उसको टिप्स पे याद करना है। बीस मिनट का काम ये हो गया। एक मिनट की एक शॉर्ट ट्रिक देता हूं, एक मिनट लगी कॉपी में लिख लिया, उसको याद करना है, इक्कीस मिनट काम हो गया। अगर ये काम आप लोग करके देते हो तो मैं आप लोगों को कैश प्राइज भी देता हूं। कैश प्राइज तो सिर्फ आपकी motivation के लिए होता है। उसके बाद अगर ये मेरे तक प्रूफ आ जाता है, आपने नोट्स पढ़ लिए और आपने याद कर लिया, तो उसके बाद मैं आप लोगों को दूंगा प्रैक्टिस क्वेश्चन। हाँ, मैं दूंगा प्रैक्टिस क्वेश्चन। वो प्रैक्टिस क्वेश्चन अगर आपने सॉल्व कर लिया, उसमें सेल्फ मेड क्वेश्चन है, वो मेरे खुद के बनाए हुए होंगे, वो अगर आपने सॉल्व कर लिए ना, I am damn sure.
आपको SSC je में डर तो नहीं डरा सकता। परफॉर्मेंस आपकी अपनी रहेगी, performance on the time depend करेगा कि आप कैसी करके आते हैं। लेकिन हाँ, मैं सेटिस्फाई हो जाऊंगा, आप सेटिस्फाई हो जाओगे और पक्का आपका परफॉर्मेंस बेहतर ही होगा। जब सब कुछ कॉन्फिडेंस के साथ होता है तो बढ़िया होता है रिजल्ट। बस इतना करके देखो ना, दो महीने का टाइम है, मैं दिन के आपके दो घंटे ले रहा हूं, बाकी का टाइम आप कर लो, वो करो, बच्चे बन जाओ। यहाँ अपने आप को प्रूव करने की कोशिश मत करो, अभी प्रूव कर लेंगे ना, सिलेक्शन हो जाएगा, बड़े बन जाएंगे, बढ़िया है, प्रूव हो जाएगा अपने आप। प्रोकास्टिंग नेचर छोड़ दो, नेगेटिविटी छोड़ दो, always be positive, always be smart worker. Hard working की भी जरूरत है, वो भी बन जाना। फिलहाल बस इतना ही बोलना चाहता हूँ और मन की बात बोली है मैंने आप लोगों के साथ। आपको कैसा लगा कमेंट में मेंशन करना, और कुछ और इंप्रूवमेंट की बात आप बोल सकते हो मुझे तो बोल देना। वॉइस सेशन होता है हमारा रात को साढ़े दस बजे टेलीग्राम पर। अगर आप वॉइस सेशन में जुड़ना चाहते हो और अपने जनरल क्वेरी मुझसे पूछना चाहते हो तो आप जुड़ सकते हैं। इन्फॉर्मेशन जो आपको पहले दी गई है टेलीग्राम में जुड़ने के लिए, आप कॉन्टेक्ट कर सकते हो उस नंबर पे, या व्हाट्सएप के अलावा डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है टेलीग्राम का, आप वहां से ज्वाइन हो जाइए। बट मेहनत करो और।